खबरीवा जिले से है जहां जिला नयायले के अस्टम अपर सत्र नयायधीश प्रवीर पटेल की नयायले में एहम फैसला सुनाया गया है जिसमें आपहरण के आरोपी को अजीवन कारावास की सजा के साथ 5000 के अर्थ डंट से दंडित किया गया है दरसल पूरा मामरा चुरहटा थाना छेत्र का है जहां 2015 में जै जोती स्कूल के चात्र का अपहरण किया गया था और पाश लाग की फिरोती मागी गई थी लेकिन ततकालीन पुलिस सदिक्षक आकास जिंदल और एडिशनल स्पी प्रेन नागवनसी की सक्रेता के चलते चात्र को सकुषल बरामत कर आरोपी को गिरफतार कर लिया गया था आरोपी को दोशी मानते हुए न्यालय ने उक्तिदंड से धंडित किया है पुलिस ने आरोपी अनुप कुमार यादव पिता सोबनात यादव आयू 24 भर्स निवासी ग्राम मुठिया थाना चुटिया जिला रो पहारी ने उक्तिमामले में क्या जानकारी दी है दिनांग 25 या 2015 को एक बालक जो है जेपी नुबस्ता प्लांट से ट्यूशन पढ़के घर आया उसके बाद धर से आनेक बाद चला गया खेलिया उसके बाद देर रात नहीं लोटा तो उसकी मां हरिशान नहीं क्या बालक न सब्सक्राइब करें मैं आपको बाद में फोन करूं उसके पिता जो है जिदे नौबस्ता चौकी चले आते हैं थाने में रिपोर्ट करते हैं पुलिस द्वारा जो उसमें कारवाई की जाती है और उसमें जो आरोपी का जो मोबाईल नंबर था उसकी सीडियार निकाल के उ पता चलता है उसके लोकेशन ओवरा चोपन उत्तरबदेश जिला सिंग रोली उधर पड़ती है फिर वहां से उनिस द्वारा बच्चे की दस्तियाबी की जाती है दस्तियाबी के बाद मामला न्याले में अभ्योगपत पेस किया जाता है मानी न्याले मेरे द्वारा जो त पंद्रा कमाम इसने माननी अपर सत्तिनायदीश प्रमिट पटेल जी दवारा आरोपी को आजीवान कारवासें पाजार जुबाए जुर्मालिस गंदीश एक ही आरोपी ते अनुक हुमार याद